सब्सक्राइब कीजिए passichamp चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
वेलकम बैक गाइस, आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सर्दी खांसी जुकाम हर मौसम में होती है, चाहे वो गर्मी हो या सर्दी हो, और हर उम्र के व्यक्ति को होती है। बच्चों से लेके बूढ़ों तक हर उम्र के लोगों को सर्दी खांसी जुकाम होती ही है। और कई बारी तो सर्दी खांसी जुकाम गाइस ऐसी हो जाती है कि आप कितनी भी मेडिसिन ले लेते हैं लेकिन आपको बिल्कुल भी आराम नहीं मिलता। और रिसेंटली मैंने एक ऐसा आर्टिकल पढ़ा था जिसमें एक काढ़ा बताया गया था, और जब ये काढ़ा गाइस मैंने पेशेंट्स को बोला लेने के लिए तो काफ़ी इफ़ेक्टिव लगा ये काढ़ा सर्दी खांसी जुकाम के लिए। और इनफैक्ट आप हैरान रह जाएंगे, जब पेशेंट्स ने इस काढ़े को पिया तब उन्हें पहली बारी से ही काफ़ी आराम मिला सर्दी खांसी जुकाम में। आप ये काढ़ा बच्चों को भी दे सकते हैं, और हर कोई चाहता है कि जो छोटे बच्चे हैं उनको मेडिसिन ना खिलाई जाए और बिना मेडिसिन के उनकी सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाए। और आपने खुद ने भी देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको मेडिसिन देना या फिर नेबुलाइज करना काफ़ी मुश्किल होता है और काफ़ी सारे एडवर्स इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। तो गाइज़ आप मुझ पर भरोसा करके एक बार इस काढ़े को ट्राई करना और आपको काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और गाइज़ मैंने खुद ने पेशेंट्स के ऊपर इसका रिजल्ट देखा है, इसीलिए ही मैं आपसे ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो गाइज़ मुझ पर भरोसा करके एक बार आप इस काढ़े को ज़रूर ट्राई करना। तो गाइज़ आज की वीडियो शुरू करते हैं और ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, लेट्स डाइव इनटू इट. तो गाइज़ इस काढ़े को बनाने के लिए आपको एक झाड़ीनुमा पेड़ होता है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, लाइव डेमो करके दिखाऊंगा। उसको आपने लेना है, बिल्कुल छोटा सा पीस ही लेना है। साथ ही आपने एक काली लौंग और एक जो इलायची होती है हरे रंग की, आपने वो लेनी है। ओके, तो ये जो तीनों चीज़ें हैं आपने लेनी है। और मीठे के लिए आप गुड़ ले सकते हैं या फिर चीनी ले सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो ये देखिए काढ़ा जो है ये पिया नहीं जाएगा, तो आप थोड़ा मीठा डाल सकते हैं और काफ़ी इफ़ेक्टिव ये काढ़ा बन जाता है। तो मैं आपको पहले तो वो पेड़ दिखा देता हूँ, वो झाड़ी दिखा देता हूँ जहाँ से आपने इसको लेना है। तो चलिए।
तो गाइज़ मैं हूँ बाहर और जो मैं आपको ये पौधा दिखाने जा रहा हूँ इसका नाम है अपमार्ग का ये पौधा होता है और आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो ये जो पौधा है ये सामान्यतः आपको किसी भी खाली प्लाट में या सड़क के किनारे या फिर किसी जंगल में भी मिल जाता है। तो देखिए ये जो पौधा मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये देखिए आपकी आपने ये वाली जो टहनी है ना, ये वाली टहनी इसको आपने लेना है और जितनी मैंने आपको बताई है वैसे ही ये देखिए, देखने में कुछ ऐसा होता है अपमार्ग का पौधा। ओके, तो आपने इसका यूज़ करना है और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है खांसी जुकाम के लिए।
तो गाइज़ ये आपने झाड़ी तो देख ली है, अब आपने क्या करना है कि इसकी सिर्फ इतनी सी, ये जो बीज के साथ की मैंने आपको दिखाए हैं ना, ये सिर्फ आपने इतना सा टुकड़ा लेना है, आपने अंगूठे के बिल्कुल इतना बराबर, और साथ में आपने एक हरी इलायची और एक लौंग लेनी है और थोड़े से दाने आपने चीनी के डालने हैं। एक कप पानी आपने लेना है इन सभी चीज़ों के लिए और इसको उबालना है पानी को इन सारी चीज़ों को डाल के। जब ये एक कप पानी आधा कप रह जाए तब आपने पानी को ठंडा कर लेना है, मतलब गाढ़े जो काढ़ा हमने बनाया है उसको आपने ठंडा करना है। ठंडा होने के बाद अगर आप ये काढ़ा बच्चे को देना चाहते हैं तो इसकी सिर्फ दो या तीन बूंदें ही बच्चे को काफ़ी हैं। ओके, जो छः से कम के बच्चे हैं तीन बूंदें ही काफ़ी हैं और रात में ये काढ़ा काफ़ी इफ़ेक्टिव है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है छोटे बच्चों में जिन्हें सर्दी खांसी जुकाम होता है। आप अगर नेबुलाइज दे रहे हैं ना तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखना और कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है इस काढ़े का। ओके, तो अगर छः महीने से दो साल तक के हैं तब आप चार ड्रॉप मतलब चार बूंदे बच्चे को दे सकते हैं दो साल तक के को। और अगर ज़्यादा बड़े हैं मतलब 12 साल से बड़े हैं तब आप इसे एक चम्मच ले सकते हैं और काफ़ी इफ़ेक्टिव है रात के समय इसको लेना। वैसे तो दिन में भी आप ले सकते हैं तीन बार तक, सुबह दोपहर और शाम को, लेकिन रात में इसका असर बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। और गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप मैंने जो आपको जानकारी दी है वो आपके लिए यूज़फुल होगी। तो गाइस ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस और टॉपिक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही गाइज अगर किसी टॉपिक से रिलेटेड आप कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो गाइज मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।